Hello guys, welcome back to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे अपना topic modern trends in Indian art. इसके अंदर हम अपने पेंटिंग्स पार्ट को पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। अब हम डिस्कस करेंगे अपने graphic पार्ट को, मतलब graphic प्रिंट को, और इससे अगले पार्ट में हम डिस्कस करेंगे अपने स्कल्पचर्स को। तो आज का हमारा टॉपिक हुआ graphic prints. तो इसके अंदर मैं आपको सबसे पहले फॉर्मेट बता देती हूँ, आपको क्या क्या लिखना होता है। आपको लिखना होता है अपने graphic प्रिंट का नाम, जो भी आपका नाम है graphic प्रिंट का। आर्टिस्ट आपको लिखना है जिसने वो बनाया है। उसके बाद आपको लिखना है टाइम पीरियड, जिस टाइम पीरियड में वो बना हुआ है। ये कहीं का मेंशन होता है, कहीं टाइम से मेंशन नहीं होता, तो आप उसको क्या लिख सकते हो, modern टाइम पीरियड में ये बना है। उसके बाद आपको क्या लिखना है, इसका मीडियम, किस चीज के ऊपर आपका graphic प्रिंट बना हुआ है। अब हम देखते हैं कर्टेसी, कि कहाँ पे ये graphic प्रिंट अभी रखा हुआ है। उसके बाद आपको लिखना होता है डिस्क्रिप्शन। तो यही पांच चीजें आपको मेंशन करनी होती है और उसके बाद आपको लिख देना होता है डिस्क्रिप्शन। तो इसी से आपको अपने पेंटिंग्स में क्या मिलता है, फुल नंबर मिलते हैं। तो अब हमारा सबसे पहला graphic प्रिंट है वर्लपूल, जिसका नाम क्या है, वर्लपूल। आर्टिस्ट है इसके कृष्णा रेड्डी। टाइम पीरियड इसका 1955 से 1970 एडी। एडी का मतलब क्या होता है, आफ्टर डेथ। मीडियम है इसका इचिंग, मतलब इचिंग से बनाया गया है ये। आगे देखते हैं courtesy, the National Gallery of Modern Art New Delhi. तो यहाँ पे ये रखा हुआ है हमारा graphic प्रिंट। अब हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। This work of etching is done on a zinc plate. अभी आप इस पेंटिंग को, इसको देख के भी, graphic प्रिंट को देख के भी आप पता लगा सकते हो कि ये किसी प्लेट के ऊपर किया गया है। तो कौन सी प्लेट के ऊपर किया गया है, जिंक प्लेट के ऊपर किया गया है। अब इस प्रिंट को बच्चों को डिस्क्राइब करने में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है क्योंकि इसमें ज्यादा कुछ शो नहीं किया गया। तो हम बिल्कुल इजी तरीके से पढ़ेंगे इसमें आपको क्या क्या लिखना है। The artist has shown a pool of water with boundless waves meeting at the centre. Artist ने क्या दिखाने की कोशिश की है, या पूल ऑफ वाटर मतलब पानी का तालाब दिखाने की कोशिश की गई है, विद बाउंडलेस वेव्स मतलब जिसमें बहुत सारी लहरें हैं जो कि क्या कर रही है, बीच में आके मिल रही हैं। तो meeting at the centre. The movement of water is centred very forcefully by the artist. मतलब आर्टिस्ट ने क्या दिखाया, पानी के मूवमेंट को बहुत ज्यादा फोर्सफुली दिखाया गया, is created very forcefully by the artist, कि मतलब पानी बहुत तेज तेज हिल रहा है, इस तरह से शो किया गया है। दैट मर्जेस टुगेदर, जो क्या कर रहा है, सेंटर में मिल जा रहा है। आगे देखते हैं, the use of different shades of blue green colour in this print looks fine. मतलब इस पेंटिंग में क्या है, ब्लू और ग्रीन शेड कलर के डिफरेंट शेड्स को यूज किया गया, तो जो क्या कर रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। The artist is known internationally for his individual style of etching work. इस आर्टिस्ट, ये वाला आर्टिस्ट बहुत फेमस है, किस लिए, इंटरनेशनली फेमस है, मतलब बाहर के देशों में भी बहुत ज्यादा फेमस है, सिर्फ अपने ईचिंग के काम के लिए। The graphic print of Krishna Reddy is very beautiful. तो आपको ये हर graphic प्रिंट के आखिरी में लिखना है। मैं तो कहती हूँ आपको अपनी हर पेंटिंग में भी, जितने भी आपकी finearts की पेंटिंग है, उसके लास्ट में आपको ये लाइन जरूर इंक्लूड करनी है कि this painting is very beautiful. अगर स्कल्पचर है तो स्कल्पचर इज वेरी ब्यूटीफुल, या फिर graphic प्रिंट में तो this graphic print is very beautiful.
तो अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट graphic प्रिंट जिसका नाम है ऑफ वॉल्स। इसकी आर्टिस्ट है अनुपम सूद, मीडियम है लिथोग्राफ। लिथोग्राफ आप याद रखना, इसका मीडियम क्या है आपका लिथोग्राफ। टाइम पीरियड क्या कहते हैं इसका 1982 एडी। कर्टेसी है all India fine art craft society New Delhi. तो ये आपको अच्छे से याद रखना है कि ऑफ वॉल्स की कर्टेसी क्या है, all India fine art craft society New Delhi. अब हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। The artist Anupam Sood imagines an experience when she returned to the house where she had spent his childhood, uh, her childhood. तो इसमें क्या बताया गया है, इस ईचिंग को बनाने, मतलब इस लिथोग्राफ का आर्टिस्ट ने क्या इमेजिन करके बनाया है। उन्होंने इमेजिन किया है कि जब वो अपने घर आती हैं, व्हेन शी, जहाँ पे वो कहाँ रहती थी, बचपन में रहती थी, तो उसने उस एक्सपीरियंस को क्या किया, इमेजिन किया और इसको बनाया है, इस graphic प्रिंट को बनाया है। तो यही लिखा हुआ है, the artist Anupam Sood imagines an experience when she return to the house where she has spent her childhood. In the background you can see the walls of haveli. अब बैकग्राउंड में आप देख सकते हो एक बहुत बड़ी वॉल दिखाई गई है जो किसकी वॉल है, हवेली की। For instance the wall drawing that she had made as a little girl reappear. मतलब जब वो छोटी बच्ची थी, जब वो वहाँ रहती थी, तब जो उसने वहाँ पे ड्राइंग्स बनाई थी उस वॉल पे, वो इस पेंटिंग में दिखाई गई हैं। There are drawings of plane triangles, circles, rectangles on the wall. अब आप वॉल पे देख सकते हो प्लेन ट्रायंगल्स बनाए गए हैं, सर्कल्स बनाए गए हैं और रेक्टेंगल्स बनाए गए हैं। The line drawing are in white colour. मतलब जो ये ड्राइंग्स बनी हुई है सारी कौन से कलर से बनी हुई है, व्हाइट कलर से बनी हुई है। The poor faceless lady sitting on a pavilion of wall and she is wearing a untidy looking sari and is barefoot. तो मतलब एक पुअर लेडी दिखाई गई है पेंटिंग में, आपको दिख रहा होगा graphic प्रिंट में एक पुअर लेडी शो की गई है। वो कैसी है, फेसलेस लेडी है, sitting on a pavilion of wall and she is wearing a untidy looking sari and and is barefoot. मतलब उस वो लेडी क्या एक तो नंगे पैर बैठी हुई है, ऊपर से उन्होंने एक साड़ी पाई हुई है अनटाइडी, मतलब जिसमें प्रेस नहीं हुई हुई, ऐसे ही उन्होंने एक साड़ी डाली हुई है और वो कहाँ पे बैठी है, वॉल के आगे बैठी है। In the foreground two legs and a foot is visible. मतलब आप अगर सबसे आगे देखोगे पेंटिंग में तो दो लेग्स दिखाई गई हैं और एक फुट दिखाया गया है, एक पैर दिख रहा है और दो टांगे दिख रही है। Of a man sleeping near the wall. इससे क्या पता चल रहा है कि एक आदमी क्या है, लेटा हुआ है वॉल के पास। Brown colour is use in this graphic print. तो इस graphic प्रिंट में ब्राउन कलर का ज्यादा से ज्यादा यूज किया गया है। तो अब हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट पेंटिंग जिसका नाम क्या है, चिल्ड्रन। आर्टिस्ट है इसके सोमनाथ और मीडियम है इसका ईचिंग। पीरियड है इसका 1955 टू 1970 एडी। कर्टेसी आपको लिखना है national gallery of modern art New Delhi. अब हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। Black and white colour are use in this graphic print. अब इस graphic प्रिंट में आप देखोगे ब्लैक और व्हाइट कलर का ही यूज किया गया है। It is a Composition of five standing figures group together. इस पेंटिंग में क्या दिखाई गई है? पांच जने दिखाए हुए हैं, फाइव फिगर्स दिखाई गई हैं जो एक साथ खड़ी हैं। ऑल विक्टिम्स ऑफ स्टार्वेशन। अब ये लाइन इसमें बहुत important है कि सारे किसके शिकार हैं? भूखमरी के शिकार है। ये इस पेंटिंग का मेन थीम है कि इन सारे लोगों को भूखमरी का शिकार दिखाया गया है। Heads are skull with small faces. जो इनके सिर है वो बिल्कुल कंकाल की तरह लग रहे हैं विद स्मॉल फेसेस, जिसमें क्या छोटे छोटे मुंह दिखाए गए हैं। Eyes are white horrifying hollows. अब आप इनके आईज को देखोगे तो बिल्कुल व्हाइट कलर की ड्राइंग की गई है और होली मतलब होरिफाइंग होलोस, होरिफाइंग होलोस का मतलब बिल्कुल खाली आंखें दिखाई गई हैं और बिल्कुल डरावनी दिखाई गई हैं। Their mother standing behind them. उनकी मम्मी उन दोनों बच्चों की जो सबसे आगे वाली फिगर है उनके पीछे उनकी क्या खड़ी है? उनकी मदर खड़ी है। Their mother standing behind them has put her protective hands on their shoulders. अब उनकी मदर ने क्या रखा हुआ है? अपना हाथ रखा हुआ है उनके कंधों पर। In the foreground a semi dress child is standing wearing a necklace. तो फोरग्राउंड में सबसे आगे जो बच्चा खड़ा है उसने क्या सेमी ड्रेस मतलब आधे कपड़े डाले हुए हैं, स्टैंडिंग वेयरिंग अ नेकलेस, जिसने क्या पा रखा है गले में एक नेकलेस भी डाल रखा है। The tallest figure on the top with hands on the both sides of the head appear ghostly. अब जो सबसे पीछे वाली फिगर है, जो सबसे लास्ट में है पेंटिंग के, वो क्या सबसे टॉलेस्ट है। The tallest figure on the top with hands on the both sides, उसके हाथ क्या दोनों साइड पे है उसके सिर के। With hands on the both sides of the head appears ghostly, वो किसकी तरह लग रही है? भूत की तरह लग रही है। और एक और गर्ल दिखाई गई है पेंटिंग में साइड में, a girl with her back towards the viewer standing on the left. तो एक गर्ल दिखाई गई है लेफ्ट की साइड में जिसकी बैक किसकी तरफ है? व्यूअर्स की तरफ है, standing on the left. This graphic print is very beautiful. तो यही आपको इस वाले graphic प्रिंट में एक्सप्लेन करना था। तो अब हम देखते हैं अपने नेक्स्ट graphic प्रिंट जिसका नाम क्या है? देवी। आर्टिस्ट है इसके ज्योति भट्ट। पीरियड है इसका 1965 से 1975 एडी। इसका भी मीडियम क्या है? ईचिंग। तो ज्यादातर आपके graphic prints का मीडियम ईचिंग होता है या फिर लिथोग्राफ होता है। आगे देखते हैं कर्टेसी इसका National Gallery of Modern Art New Delhi. अब हम देखते हैं इसके डिस्क्रिप्शन को। The composition is a combination of two rectangles. अब इस कॉम्पोजिशन में क्या दिखाए गए हैं? दो रेक्टेंगल्स दिखाए गए हैं बड़े बड़े, राउंडेड एट द कॉर्नर, जो क्या कॉर्नर से क्या है थोड़े थोड़े राउंडेड है। आगे देखते हैं the upper rectangle has a bold face in its centre. अब जो ऊपर वाला रेक्टेंगल है उसमें एक बोल्ड फेस दिखाया गया इन इट्स सेंटर, उसके सेंटर में। And the lower one has two circles with one human figure each. अब जो नीचे वाला रेक्टेंगल है उसमें क्या दो सर्कल्स दिखाए गए हैं, ध्यान से देखो पेंटिंग को, नीचे वाले रेक्टेंगल में दो सर्कल्स दिखाए गए हैं with one human figure each, और दोनों सर्कल्स के अंदर छोटी छोटी ह्यूमन फिगर्स बनाई गई हैं। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है कि दोनों सर्कल्स के अंदर छोटे छोटे ह्यूमन फिगर्स बनाई हुई हैं। On the forehead of a face on the upper rectangle a brilliant red bindi catches the eye. तो ये लाइन important है आपकी कि जो ऊपर वाली जो रेक्टेंगल है उसमें जो फेस दिखाया गया आपका उस पे क्या है एक ब्रिलियंट रेड बिंदी शो की गई है, जो एकदम मतलब अगर हम पेंटिंग को देखें तो एकदम से हमारी नजरों में आ जाती है। The wide open eyes are also shown, और ऊपर वाले रेक्टेंगल में बहुत बड़ी बड़ी और खुली आंखें दिखाई गई हैं।
The figures in the circle are curved. अब जो सर्कल में ये फिगर्स बनाई हुई थी, ह्यूमन फिगर्स बनाई थी, ये बिल्कुल गोल बनाई हुई है, मतलब गोल करके बनाई हुई है। There are small birds and other small motifs of folk art as well as in this circle. अब इन्हीं स्मॉल सर्कल्स को अगर आप ध्यान से देखोगे तो इन्हीं के अंदर छोटे छोटे बर्ड्स भी बनाए गए हैं और कुछ फोक Art भी किया गया है। This graphic print is very beautiful. तो अब हम देखते हैं अपने लास्ट graphic प्रिंट को। हमारे syllabus में पांच ही graphic प्रिंट है। इसका नाम है मैन वुमेन एंड ट्रीज। इसके आर्टिस्ट है आपके के लक्ष्मा गौड़। मीडियम है इसका लिथोग्राफ। स्कूल है इसका modern स्कूल। अब देखो टाइम हमें फिक्स नहीं था तो हमने लिख दिया modern स्कूल। कर्टेसी है आपकी National Gallery of Modern Art New Delhi. तो कर्टेसी ऑलमोस्ट यही होती है, बस एक पेंटिंग के एक मतलब graphic प्रिंट की अलग थी, मैंने आपको बता दिया था। अब हम देखते हैं description. This vertical graphic print has four trees in the background. अब इस graphic प्रिंट कैसा है, ये वर्टिकल बनाया हुआ है, वर्टिकल मतलब ऐसे बनाया हुआ है। Graphic print has four trees in the background और इसमें क्या फोर ट्रीज दिखाए गए हैं बैकग्राउंड में। तो देखो अब पेंटिंग के नाम में भी डिस्कस किया गया मैन वुमेन एंड ट्रीज। तो मतलब ट्रीज की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, तो ट्रीज के बारे में आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना है कि फोर ट्रीज दिखाए गए हैं, one on the left side of the print and three trees on the right side of the print. मतलब एक ट्री एक साइड पे दिखाया गया प्रिंट के और तीन ट्रीज एक साइड पे दिखाए गए हैं। आगे देखते हैं। अब women wearing a sari is sitting under the single tree. अब जिस वुमेन, एक वुमेन दिखाई गई है, उन्होंने क्या डाली हुई है, साड़ी पाई हुई है और वो कहाँ बैठी है, एक सिंगल ट्री के आगे बैठी हुई है। वियरिंग अ नोज रिंग। अब वुमेन को हमने एक ही लाइन में एक्सप्लेन कर दिया। अगर आपके पास ज्यादा नंबर का क्वेश्चन आता है तो आप अलग अलग लाइन्स भी बना सकते हैं। तो वुमेन ने क्या डाली हुई है, एक नोज रिंग डाली हुई है, एक नेकलेस डाला हुआ है और two bangles in both the arms, मतलब दोनों आर्म्स में दो दो बैंगल्स पाई हुई हैं। She is looking towards a man who is standing beside her under the three trees and looking at her. अब वो क्या कर रही है, एक मैन की तरफ देख रही है जो कहाँ बैठा है, उन तीन पेड़ों के आगे बैठा है। तो कहाँ बैठा है वो, तीन पेड़ों के आगे बैठा है और वो आदमी भी क्या है, वुमेन की तरफ देख रहा है। They are simple villagers of South India. तो क्या शो किया गया है कि ये दोनों जने क्या है, विलेजर्स हैं साउथ India के। Between the man and women flowering plants and shrubs are seen. तो मैन और वुमेन के बीच में आप देख सकते हो प्लांट्स दिखाए गए हैं बहुत से, फ्लावर्स दिखाए गए हैं और श्रब्स भी दिखाई गई हैं। This graphic print is very beautiful. तो यहीं पे खत्म होते हैं हमारे graphic prints. तो मैं होप करती हूँ आपको अच्छे से समझ आए होंगे। तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दो और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.